Hello everyone, welcome to my YouTube channel. I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं मनीष कुमार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज का topic है Delhi Durbar, जो मॉडर्न हिस्ट्री का पार्ट है और ये प्रीलिम्स और GS मेंस दोनों के लिए हेल्पफुल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Delhi Durbar ग्रैंड इवेंट का एक सीरीज था जिसमें ब्रिटिश सम्राट को भारत के राजा या महारानी के रूप में कोरोनेशन यानी राज्याभिषेक के उपलक्ष्य में दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया जाता था। टोटल तीन Delhi Durbar ऑर्गेनाइज किया गया। पहला Delhi Durbar ईयर 1877 में, दूसरा Delhi Durbar 1903 में और तीसरा Delhi Durbar 1911 में ऑर्गेनाइज किया गया। Delhi Durbar का आइडिया पहली बार ईयर 1876 में भारत के उस समय के वायसराय लॉर्ड लिटन के द्वारा प्रपोज किया गया था। पहला Delhi Durbar 1 जनवरी 1877 1877 को दिल्ली के रेड फोर्ट में ऑर्गेनाइज किया गया। 1877 का Delhi Durbar का आयोजन यानी ऑर्गेनाइज करने की जिम्मेदारी थॉमस हेनरी थॉर्टन ने उठाया था। 1 जनवरी 1877 1877 को ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा क्वीन विक्टोरिया को भारत की महारानी घोषित करने के लिए यह दरबार ऑर्गेनाइज किया गया था, जो ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुआ था। इस दरबार में वाइसरॉय लॉर्ड लिटन, राज्यों के महाराजा, नवाब और इंटेलेक्चुअल्स यानी बुद्धिजीवी शामिल हुए थे। इस सभा में इंग्लिश और उर्दू में प्रोक्लेमेशन यानी घोषणा पत्र पढ़ा गया और उसके बाद 101 तोपों की सलामी दी गई। ठीक 26 साल बाद दूसरा Delhi Durbar 1 जनवरी 1903 को किंग एडवर्ड सेवन्थ और क्वीन अलेक्जेंड्रा को भारत के राजा और महारानी के रूप में कोरोनेशन यानी राज्याभिषेक के उपलक्ष्य में ऑर्गेनाइज किया गया था। भारत के वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन ने इस दरबार को ऑर्गेनाइज किया था, जो पहले दरबार से बड़ा और अधिक भव्य था। इस दरबार में post office, telephone, telegraphic facility, hospital ये सब सुविधाएं लगवाई गई। वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन का 1 जनवरी का स्पीच लंदन ऑफिस को टेलीग्राफ किया गया। यह पहली बार था जब भारत में कोई भाषण टेलीग्राफ किया गया था। इस ओकेजन पर कुछ इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था, जैसे आर्ट एग्जीबिशन, वॉल रूम और बफेट पार्टी। तीसरा और अंतिम Delhi Durbar 12 दिसंबर 1911 को भारत के दिल्ली में कोरोनेशन पार्क में ऑर्गेनाइज किया गया था। इसमें किंग जॉर्ज फिफ्थ और क्वीन मैरी को भारत के राजा और महारानी के रूप में राज्याभिषेक किया गया था।
इस दिल्ली दरबार में दो लाख पचास हज़ार से भी ज़्यादा लोग शामिल हुए थे, जिसमें भारत के राजकुमार, ब्रिटिश ऑफिसर्स, नोबलमैन और आम आदमी भी शामिल हुए थे। भारत के वाइसरॉय लॉर्ड हार्डिंज ने सभी के लिए स्पेशल अरेंजमेंट किया था। इस दिल्ली दरबार की शाही घोषणा 22 मार्च 1911 को किया गया था। किंग जॉर्ज पंचम ने इस दरबार में दो इंपॉर्टेंट घोषणा किया था। पहला, भारत का कैपिटल कलकत्ता से दिल्ली ट्रांसफ़र किया और दूसरा, पार्टीशन ऑफ बंगाल का डिसीजन को कैंसिल किया। दिल्ली दरबार को फोटोग्राफ्स, पेंटिंग्स और अदर टाइप्स ऑफ मीडिया के माध्यम से हाईलाइट किया गया था। यह भारत की कल्चरल और हिस्टोरिकल विरासत में से एक इंपॉर्टेंट मोमेंट था। 20 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार समारोह कंक्लूड यानी संपन्न करके किंग जॉर्ज फिफ्थ और क्वीन मैरी दिल्ली से चले गए। 1911 का दिल्ली दरबार कंट्रोवर्सी यानी विवादों में रहा। पहला विवाद खर्च को लेकर था। दिल्ली दरबार का खर्च लगभग 1.5 मिलियन पाउंड्स एस्टिमेट किया गया। उस टाइम यह बहुत ज़्यादा अमाउंट था। इंडियंस का मानना था कि इस पैसे को फेमिन यानी अकाल से पीड़ित लोगों के लिए राहत कार्यों पर खर्च करना ज़्यादा अच्छा होता। दूसरा, बॉयकॉट यानी बहिष्कार। कई इंडियन लीडर्स ने दिल्ली दरबार का बहिष्कार किया, जिसमें बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और गोपाल कृष्ण गोखले शामिल थे। वे दरबार को ब्रिटिश इंपीरियलिज्म यानी साम्राज्यवाद का सिंबल के रूप में देखते थे। उन्हें लगा कि इसमें भाग लेने से कॉलोनियल रूल को सपोर्ट मिलेगा। तीसरा कंट्रोवर्सी था कि दिल्ली दरबार को कई लोगों ने पार्टीशन ऑफ बंगाल के खिलाफ प्रोटेस्ट से ध्यान हटाने के रूप में देखा गया। चौथा और लास्ट कंट्रोवर्सी था ड्रेस कोड को लेकर। ब्रिटिश ऑफिसर्स वेस्टर्न ड्रेस पहने थे, जिसे भारतीय संस्कृति के खिलाफ माना गया। तो यहाँ पर दिल्ली दरबार का टॉपिक समाप्त होता है। अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you for watching and keep smiling. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.